हेलो स्टूडेंट, पिछले वीडियो में हमने कैबिनेट मिशन योजना 1946 और उसके अंतर्गत संविधान सभा का गठन किस प्रकार हुआ, इस पे चर्चा की थी। आज हम लॉर्ड Mountbatten योजना के बारे में चर्चा करेंगे। तो 20 फरवरी 1947 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने डिक्लेयर किया कि 3 जून 1948 तक सत्ता भारतीयों को सौंप दी जाएगी और 21 फरवरी 1947 को लॉर्ड Mountbatten भारत के नए वायसराय बने और उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के सामने एक प्रपोज़ल रखा जिसे Mountbatten योजना के नाम से जाना जाता है। इस प्रपोज़ल में इन्होंने भारत के विभाजन को स्वीकार कर लिया गया, यानी कि ये बात स्वीकार कर ली गई कि अब जो है दो डोमिनियन स्टेटस बनेंगे और साथ ही दो ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी, यानी कि भारत और पाकिस्तान दो राष्ट्रों का निर्माण होगा और साथ ही साथ उनके लिए दो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेंगी। तो इसके लिए उन्होंने जो है एक बाउंड्री कमीशन नियुक्त किया जो कि सर साइरिल रेडक्लिफ के अंडर बनाया गया और इन्होंने इस कमीशन ने पंजाब के दो हिस्से कर दिए और इसी प्रकार से बंगाल के भी दो हिस्से कर दिए। तो देखिए, पंजाब और बंगाल जो है वो बहुत बड़े प्रोविंस हुआ करते थे और मुस्लिम बहुल, यानी कि मेजॉरिटी वहाँ पे थी, मुस्लिम मेजॉरिटी। तो इन्होंने जो है पंजाब को ईस्ट पंजाब और वेस्ट पंजाब में डिवाइड कर दिया और इसी प्रकार से बंगाल को ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में डिवाइड कर दिया। और जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस था उस वहाँ पर जनमत संग्रह कराने कराना पड़ा। इसके बारे में मैं अभी थोड़े से आगे चर्चा करूँगी। और इसी प्रकार से जो असम से लगता हुआ एक क्षेत्र है सिलहट, वहाँ पर भी रेफरेंडम करवाना पड़ा और ये दोनों रेफरेंडम जो हैं वो मुस्लिम लीग के फेवर में गए, यानी कि पाकिस्तान का हिस्सा बने। तो यहाँ पर इसी में एक प्रोविज़न किया गया था, Mountbatten योजना में ये कहा गया था कि जो देसी रजवाड़े हैं वो उनको स्वतंत्रता दे दी गई, वो चाहें तो भारत में शामिल हों अपनी इच्छा अनुसार, या फिर पाकिस्तान में शामिल हों, या फिर स्वतंत्र राज्य के तौर पर रहें। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि Mountbatten योजना के तहत जो है पाकिस्तान और भारत का बाउंड जो है विभाजन कर दिया गया। तो इसमें मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये वो टाइम पीरियड था जब भारत में कम्युनल राइट्स बहुत हो रहे थे और जो ये प्रोविंसेस थे यहाँ पर जनसंख्या के अनुपात में ही इसका डिवीज़न किया गया था और यहाँ पर इलेक्शन भी करवाए गए। ये इलेक्शन जो थे ये कम्युनल थे। कम्युनल का मतलब है कि जो हिंदू वोटर है वो हिंदू कैंडिडेट को ही वोट डालेगा और मुस्लिम जो वोटर है वो मुस्लिम कैंडिडेट को ही वोट देगा। तो इस तरह से वहाँ पर इलेक्शन करवाए गए थे। आगे हम इसमें देखते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, उन्होंने बहुत प्रयास किए, उनके अथक प्रयास से ये जो प्रिंसली स्टेट थे, यानी कि तब हमारे देश में पाँच सौ तिरसठ प्रिंसली स्टेट हुआ करते थे, उनमें से 560 प्रिंसली स्टेट यानी देसी रजवाड़े एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन करके भारतीय संघ में शामिल हो चुके थे। सिर्फ उस समय तीन ऐसे स्टेट रह गए थे जो भारत में शामिल नहीं हुए, जैसे कि जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर। हालांकि बाद में इनको भी भारतीय संघ में शामिल कर लिया गया, तो इसको हम कभी फिर चर्चा करेंगे डिटेल में। अब देखिए, जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस था, यहाँ पर बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा था भारत विभाजन का। यहाँ पर एक लीडर थे, बहुत बड़े नेता थे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के, खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्होंने भारत विभाजन का बहुत ज़्यादा विरोध किया। ये गांधी जी के बहुत बड़े समर्थक थे और इनको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि रेफरेंडम करवाने के बाद, क्योंकि रेफरेंडम में बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, तो जो है जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया उसी आधार पर रेफरेंडम हुआ और अंततः जो है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो है वो पाकिस्तान में शामिल हो गया। तो देखिए, माउंटबेटन योजना को ही आगे बढ़ाते हुए हम समझेंगे। इसमें ये प्रोविज़न किया गया कि भारत और पाकिस्तान दोनों जगह पर जो है एक गवर्नर जनरल होंगे और एक प्रधानमंत्री, यानी कि भारत में प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया और गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे। और इसी प्रकार से पाकिस्तान में लियाकत अली को प्रधानमंत्री बनाया गया और मोहम्मद अली जिन्ना वहाँ के गवर्नर जनरल बने। तो इस प्रकार आप देखते हैं कि किस प्रकार जो है लॉर्ड माउंटबेटन योजना के अंतर्गत दो राष्ट्रों का निर्माण हो गया और भारत और पाकिस्तान 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हो गए। इस प्रकार आप देखेंगे कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैबिनेट मिशन योजना के तहत बनी थी, उसमें अविभाजित भारत के लिए 389 सदस्य निर्धारित हुए थे। वो अब जो है विभाजित हो चुकी थी लॉर्ड माउंटबेटन योजना के अनुसार, और अब जो भारतीयों के लिए संविधान बना, उस संविधान को बनाने में सिर्फ संविधान सभा में 299 सदस्य रह गए और इस प्रकार से हमारे भारत के संविधान का निर्माण का कार्य हुआ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा।
आगे हम संविधान के ऊपर चर्चा करेंगे।